राम राम किसान भाइयों, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे और अच्छ, आपकी जो फसलें हैं वो भी बहुत अच्छे से ग्रोथ कर रही होंगी। और इस कड़ी में आगे बढ़ते हुए आज हम बात करते हैं सिजेंटा कंपनी के इसा इसाबियोन ग्रोथ प्रमोटर की, जो कि एक ग्रोथ प्रमोटर रेगुलेटर है। और इसाबियोन आप जानते ही हैं, ये सिजेंटा कंपनी का है। इसमें जो है Amino acid होता है 62.5 डब्ल्यू फॉर्म में, और इसमें जो है इंडोगैनिक फंक्शन है 37.5% डब्ल्यू डब्ल्यू फॉर्म में। इसाबियोन में जो है सबसे ज़्यादा Amino acid होता है। Amino acid जो है पौधों की जो है वृद्धि करता है, उनके जो है कल्लों की क्षमता को मतलब उसकी क्रिया को ये तेज करता है, यानी कि कल्लों की संख्या को बढ़ाता है। उसमें प्रकाश संश्लेषण की क्रिया को ये बहुत तेज कर देता है। और Amino acid से जो है क्या होता है, पोषक तत्वों को जो ग्रहण करने की क्षमता होती है पौधे की, वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ जाती है और ये पौधों के जो है तनाव को भी काफ़ी कम, काफ़ी हद तक कम कर देता है। इसाबियोन जो है पौधे के फलों फूलों को बढ़ने का काम करता है, साथ में फल फूलों को झड़ने से ये रोकता है। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा प्लांट ग्रोथ प्रमोटर है, रेगुलेटर है सॉरी। इसाबियोन पौधे के विकास को सुविधाजनक बनाता है। यह है जो हमारे फूलों के रंग या फलों के जो रंग है उनकी चमक है, आकार में सुधार करता है, यानी कि उसमें भी ये कहीं ना कहीं वृद्धि करता है। इसाबियोन जो है वो पौधे को स्वस्थ रखता है। इसाबियोन जो है जब ज़्यादा ठंड पड़ती है तो ये उस ज़्यादा ठंड में पौधे को ज़्यादा ठंड से बचाता है, और जब ज़्यादा गर्मी पड़ती है और आप इसका छिड़काव करते हैं तो ये उसमें भी इस पौधे को बता, बचाता है। ये पौधों को रोगों से लड़ने की क्षमता को भी ये बढ़ाता है। तो इसाबियोन जो है वो Plant Growth Regulator है। हम इसे किसी भी insecticide, fungicide, plant growth promoter के साथ मिलाकर आराम से छिड़क सकते हैं। तो दोस्तों हम इसे किस किस फसलों के साथ मिलाकर हम इसका यूज़ कर सकते हैं, वो सॉरी किस किस फसलों पर हम इसका यूज़ कर सकते हैं। तो हम इसके जो उपयोग है वो चाय, कपास, टमाटर, मिर्च, बैंगन, मूंगफली, गोभी, फूल गोभी, ककड़ी, प्याज, सेब, अंगूर, अनार, एप्पल बेर, चावल, गेहूं, सोयाबीन, अदरक, हल्दी, आलू, जितनी भी तरह की सब्जियां हैं, फूल की फसलें हैं, फल की फसलें हैं, लगभग सभी में कोई ऐसी फसल नहीं है जिसमें आप इसका उपयोग नहीं कर सकते हैं। तो इसकी डोज की हम बात कर लेते हैं दोस्तों। तो इसकी डोज जो है 15 लीटर पानी में जो है आपको 30 एम एल इसका छिड़काव करना है। वो सॉरी तीस, सॉरी यानी कि जो आपकी 15 लीटर वाली पानी की टंकी होती है उसमें 30 एम एल ही मात्र इसकी मात्रा लेनी है। और बरसात के टाइम में आप जो है सिलिकॉन युक्त जो चिपको होता है उसका उपयोग करें तो ज़्यादा अच्छा बेनिफिट उसका साथ मिलता है। और इसके साथ फंगिसाइड या इंसेक्टिसाइड आप कोई भी चीज़ मिला सकते हैं।
मार्केट में जो इसकी 500 सौ एम की कीमत है वो छः सौ पचास रुपये है और लगभग लगभग जो एक लीटर की है उसकी जो कीमत है वो हमें 1100 या लगभग 1200 रुपये के आसपास मिल जाती है। आप इसे ऑनलाइन भी अमेज़ोन या इसकी तरफ से ख़रीद सकते हैं। और इस इसका जो बेनिफिट है ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। रिजल्ट किसानों के देखा गया है कि इसका जो रिजल्ट है वो बहुत ही अच्छा है। ये बहुत ही अच्छा एक जो है रेगुलेटर है, यानी कि ग्रोथ प्रमोटर है। इसाबियन पौधे के संतुलित पोषण के लिए प्रकृति मूल का एक उत्पाद है। इसका उपयोग पत्ते और सिंचाई के पानी के माध्यम से भी आप कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और आप इसे यूज़ कीजिए। और आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।